राजस्थान के उदयपुर में एक 15 साल का बच्चा एक 15 साल के बच्चे पर चाकू से हमला कर देता है और उसके कुछ ही देर बाद हिंसा शुरू हो जाती है। आखिर ये हिंसा कैसे शुरू हुई, क्यों शुरू हुई, ये कई तरह के सवाल खड़े करता है, क्योंकि कहा यह भी जा रहा है कि इस पर कोई राजनीति या फिर किसी तरह का कोई षड्यंत्र हो सकता है। ये ये कहा यह भी जा सकता है कि आखिर ये जो घटना हुई थी ये कोई सोची समझी साजिश भी हो सकती है। इस पर हमारे साथ अमानत जुड़े हैं। अमानत हमें बताएंगे कि आखिर ये पूरी घटना है क्या और ये बवाल, ये जो हिंसा हुई वो क्यों हुई, क्या उसकी ज़रूरत थी या फिर इस घटना के तार किसी पुरानी घटना से जुड़े हुए हैं। अमानत।
मनीषा जी, ये देखने में तो लगता है कि मामूली विवाद है, लेकिन जिस प्रकार से मात्र तीन घंटे में ही पूरी शहर को हिंसा ने अपने जद में ले लिया, उस उसको अगर आप पूरे गौर से ध्यान से देखिएगा तो आपको लगेगा कि ये सोची समझी साजिश भी हो सकती है और ये मामूली जैसा तो कुछ इसमें नहीं दिखता है। अगर पूरी घटना की बात करें तो ये सोलह अगस्त की है, जिसमें जिसमें जो है छात्र जो है उसमें दोनों में मामूली कहासुनी होती है नोट्स नोट्स को लेकर के, और उस उसके बाद जो है वो लड़का जो है आ, क्या नाम बताया उसका आपने?
जी। एक का नाम अयान था, एक का देवराज।
हाँ, अयान। अयान जो है वो देवराज को चाकू मार देता है, चाकू मार देता है, जिसके तुरंत तुरंत बाद जो है इस पर जो है ना प्रतिक्रिया आनी शुरू होती है और लोग सड़कों पे उतर आते हैं।
जी। जी।
एक समुदाय विशेष के लोग ही रहते हैं, वो सड़क पे उतरते हैं और प्रदर्शन होता है, जिसमें गाड़ियां जलाई जाती है, मॉल पे हमला होता है और भी कई तरह के नारे लगाए जाते हैं। और ये प्रशासन प्रशासन को भनक तक नहीं लगती है इन तीन घंटे में कि ये चल क्या रहा है यहाँ पर, ये उदयपुर में चल क्या रहा है, और तब तक मामला प्रशासन के हाथ से निकल जाता निकल जाता है।
निकल जा
लड़के को अस्पताल में भर्ती कराया जाता है, जहाँ पे उनका चार दिन तक इलाज चलता है और सोमवार को उनकी डेथ हो हो जाती है।
हो जा
इस इस पर कई तरह के सवाल अब उठ रहे हैं। पहला सवाल की बात करें तो आपको याद होगा कन्हैया लाल हत्याकांड, उदयपुर की है कन्हैया लाल।
जी। जी जी।
तो उसके बाद जो है एक उत्तर प्रदेश की घटना, सेम घटना, वो चाकू चाकूबाजी की घटना थी जिसमें कि मारा गया था एक हिंदू संगठन से जुड़े एक कार्यकर्ता थे जिनकी हत्या की गई थी। तो सम, तो समाज में समाज में जित, जितने भी ये विकार इस टाइप के जो पनप रहे हैं, इस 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 पे जो है समाज को भी जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, चाहे वो चाहे वो हिंदू समाज हो या मुस्लिम समाज। अगर अगर इस प्रकार की घटना एक पंद्रह साल के बच के बच्चे अगर इस प्रकार की घटना को अंजाम देता है तो ये बहुत ही दयनीय और शोचनीय स्थिति है। इस पर जो है सभी को सोचना पड़ेगा। रही बात प्रशासन की, तो प्रशासन प्रशासन भी इसमें सवाल के घेरे में है।
लेकिन ये जो घटना जब हुई, जब ये बच्चे के बीच में चाकूबाजी की घटना होती है, उसके तुरंत बाद बच्चे को अस्पताल लेकर जाते हैं, लेकिन इसी बीच में हिंसा कैसे भड़क जाती है, ये बड़ा सवाल है।
देखिए, प्लान प्लान तो उसका यही था कि इस माहौल को और बिगाड़ा जाए और इसका राजनीतिक लाभ उठाया जाए, लेकिन जिस प्रकार से वहाँ के प्रशासन ने देर से ही जिस प्रकार से उन्होंने काम किया, उन्होंने स्थिति को संभाल तो लिया, लेकिन जो जो साजिश जो साजिश थी उसका खुलासा अभी तक नहीं हो पाया है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों। बच्चे बच्चे जिसकी मौत हुई है बच्चे के, उसका उसके पिता कहते हैं कि पूरी पूरी प्लानिंग के साथ इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया है। इसमें जो है इसमें जो है वो प्रशासन पे भी सवाल उठाते हैं, उदयपुर की प्रशासन पे भी सवाल उठाते हैं और इसको साजिश भी बताते हैं। इस इस मामले में इस मामले में फिलहाल जांच जारी है, फिलहाल जांच जारी है, लेकिन ये पंद्रह साल के बच्चों ने इतनी बड़ी वारदात को कैसे अंजाम दे, दे दिया, ये इसका जवाब अभी तक ना प्रशासन को मिल पाया है ना ही वहाँ के जो राजनीतिक लोग हैं उनको मिल पाया है।
तो इस घटना को क्या कन्हैया लाल की जो घटना हुई थी 28 जून 2022 को, उस घटना से जोड़कर क्यों देखा जा रहा है, क्यों क्यों देखा जा रहा है? ये एक सवाल है।
देखिए, इसके दो पहलू हैं।
जी।
ए, ए, एक तो जिस प्रकार से कन्हैया लाल की हत्या हुई थी वो वो बिल्कुल ही निर्दोष था, कन्हैया लाल बिल्कुल ही निर्दोष था। सांप्रदायिक एक दिमाग में एक एक बंदे का आता है कि सांप्रदायिकता आती है कि ये ये जो है जो कन्हैया लाल है ये उनके खिलाफ है और वो उनकी हत्या कर देता है, जो भी नारे उरे रहता है वो नारे लगाता है और उनकी हत्या कर देता है। तो एक तो ऐसा हो सकता है कि उस बच्चे के मन में जो है ये नफरत पली हुई थी, नफरत थी उसके दिल में, नफरत था हिंदुओं के प्रति, एक ये हो सकता है। दूसरा ये हो सकता है कि वो वो बच्चा जो है उसको मारना ही नहीं चाह रहा था चाह रहा था। इसमें एक इस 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 खबर में एक एंगल और निकल कर आता है कि वो लड़का जो था वो चाकू खरीद के लाता है किसी और को मारने के लिए। आसानी से इस प्रकार की घटना के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। और यहाँ पे पिता की बात पे हम आएंगे कि उन्होंने जो कहा कि साजिश के तहत किया गया है। अगर कोई बच्चा किसी की हत्या करता है तो इसमें भी कई सारे एंगल निकल कर आते हैं कि एक बच्चा है, वो नाबालिग है, उसको अरेस्ट नहीं किया जा सकता है, उसको जो है उसको जो है जेल में नहीं डाला डाला जा सकता है, तो आसानी से किसी की हत्या कराई जा सकती है।
लेकिन इसमें एक पहलू ये भी है ना कि जब उस बच्चे ने चाकूबाजी की जब हमला हो आ, ये वारदात होती है, उसके बाद जब बच्चा अस्पताल पहुंच जाता है, प्रशासन भी इस पर एक्शन लेता है। जिस घर में वो लड़का अयान रहता था वो घर पहले तो किराए का था, उस घर को भी बुलडोज़र के तहत तोड़ तोड़ दिया जाता है। तो ये भी तो एक एंगल आता है कि उसके घर को क्यों तोड़ा गया।
देखिए, वो वो मामला तो ना समझी की थी प्रशासन की कि प्रशासन ने बिना किसी जांच के, बिना किसी तैयारी के उन्होंने इतना ये एक्शन लिया, इस पर राजनीति हुई थी। मैं क्या बता रहा था आपको कि ये घटना घटित क्यों हुई, उसी पे आते हैं, उसी मुद्दे पे आते हैं कि मैं क्या कह रहा था कि लड़के लड़के को, उस बच्चे को बच्चे को किसी भी हिंसा के लिए जो है इस्तेमाल करना आसान होता है। और वो घटना जो है उसके पीठ, उसके पीछे उसके पीछे किसी की साजिश रहती है, ये हम बीते कई वारदातों में देख चुके हैं। तो इसका एक एंगल ये भी है कि बच्चे को हथियार के तौर पे इस्तेमाल किया गया किसी की हत्या के लिए, नफरत को ज़ाहिर करने के लिए।
फैलाने के लिए।
हाँ, नफरत को ज़ाहिर ज़ाहिर करने के लिए बच्चे का इस्तेमाल किया गया। इसमें इसमें दो एंगल ये भी है कि बच्चा अगर बच्चा अगर किसी की हत्या करता है तो वो नाबालिग है, वो नाबालिग है, आसानी से वो साजिश जो है छिपाई जा सकती थी, ऐसा हो सकता है, ऐसा हाँ उस लेकिन लेकिन छिप इस पे जांच इस पे चल रही है ना, जांच जांच चल रही है, छिपी नहीं है, लेकिन उसका इस्तेमाल किया जा सकता था या है, ये इसकी पॉसिबिलिटी है।
लेकिन छिपी नहीं ना। जी बिल्कुल।
और पंद्रह पंद्रह साल के बच और एक और होता है कि इरादतन और गैर इरादतन इरादतन हत्या, गैर इरादतन, दो तरह की हत्या।
और गैर इरादतन हत्या, दो तरह की हत्या।
अगर अगर वो बच्चा किसी की हत्या करता है तो वो गैर इरादतन में ही आएगा, ठीक।
जी।
लेकिन अगर अगर इसमें कोई साजिश है तो वो तो इरादतन है ना। इस पे इस इस पे उदयपुर प्रशासन और राजस्थान सरकार को गहरी चिंतन करने की ज़रूरत है और बहुत बड़ी जांच करने की आवश्यकता है।
अब ये वाला पहलू समझाइए जो मैंने आपसे अभी क्वेश्चन सवाल मेरा किया था कि बुलडोज़र की ज़रूरत क्या पड़ी थी इस वाले मैटर में?
देखिए, लोगों लोगों को लग, बुलडोज़र इसलिए सरकार चलाती है या प्रशासन चलवाता है बुलडोज़र कि उनको लगता है कि इससे माहौल शांत हो जाएगा, लोग समझ जाएंगे कि कार्रवाई एक्शन हो गया। लेकिन वो कहाँ पे होता है, किसका घर गिराया जाता है, ये प्रशासन को देख सोच समझ के करनी चाहिए। इस पे प्रशासन पे भी सवाल उठ रहे हैं कि आप जो लड़का किराए के घर पे रह रहा था, जो जो, जो उसका परिवार, आप उसको बिना जांच के कैसे गिरा देते हैं?
जी।
अगर वो अगर वो इलीगल बना हुआ था तो उसके और भी कई सारे एस्पेक्ट होते हैं, जांच होती है, उसके बाद आप इस पे कार्रवाई, इस पे तो सवाल उठ ही रहे हैं। तो मामला बस इतना है कि ये जो हत्या की घटना है, इस जो अभी है हत्या घटना है, ये इस पे जांच की ज़रूरत है। ये बुलडोजर एक्शन वाला मामला पीछे चला गया।
ये जो घटना अभी हुई, मैंने आपसे एक सवाल भी किया था कि कन्हैया लाल की हत्या जब हुई थी 28 जून 2022 को, तो उसके बाद का जो अभी लोगों में उबाल देखने को मिल रहा है, उस घटना से जोड़कर क्यों देख रहे हैं लोग इस घटना को?
लोग इसलिए देख रहे हैं घटना से जोड़ करके क्योंकि एक लड़का उसमें जो है वो मुस्लिम समुदाय से, मुस्लिम मुस्लिम है और एक हिंदू है, और घटना सेम घटना उदयपुर उदयपुर की है और उसमें भी चाकू का इस्तेमाल किया जाता है, बहुत ही ब्रूटल तरीके से उसकी कन्हैया कुमार की हत्या की जाती है। और संजोगवश ऐसा हुआ है कि इस लड़के ने भी चाकू का इस्तेमाल किया गया और किया चाकू का संयोग से इस लड़के ने भी चाकू का इस्तेमाल किया और उसको चाकू मारा, जिसमें उसकी मौत हो जाती है। तो लोग इसलिए इसको जो है उस एंगल से देख रहे हैं कि इसमें जो है हो सकता है कि धार्मिक एंगल है, बच्चे के मन में नफरत पहले से बैठाया गया, जिस कारण बच्चे ने ऐसा कदम उठाया।
तो यानी कि अभी जाँच ये भी तो की जा सकती है ना कि वो बच्चा जब चाकू लेकर आया था किसी और को मारने के लिए, तो वो किसको मारने के लिए लाया था, इसकी भी तो जाँच होगी ना।
इसकी इसकी जाँच हो रही है, बच्चे से पूछताछ की जा रही है कि आ, क्या है, इसमें विस्तृत जानकारी अभी तो नहीं दी है वहाँ के प्रशासन ने। फिलहाल मामला को शांत करने में प्रशासन जो है जुटी हुई जुटा हुआ है और अभी जिस जानकारी इसकी नहीं दी है उन्होंने।
अब इसमें एक सवाल और आता है कि कन्हैया कुमार का जो हत्यारा था उसको सज़ा तो हुई, लेकिन अभी वो ज़मानत पे बाहर है, ठीक है, लेकिन अब इस पंद्रह साल के बच्चे के लिए फांसी की सज़ा मांग रहा है पीड़ित परिवार।
देखिए, पीड़ित परिवार जो है ना, उनके मन में दुख है, तकलीफ है, वो मांग सकते हैं, मतलब मांग सकते हैं, लेकिन इस पे जो है ना कानून क्या कहता है और प्रशासन क्या एक्शन लेती है और सरकार क्या एक्शन लेती है, ये देखने वाली बात होगी। उनके मन में पीड़ा है तो वो तो मांगेंगे ही। या या ये भी कह सकते हैं कि जो इसका इस इंसिडेंट का जो फ़ायदा उठाना चाह रहा है वो वो इस टाइप के घटनाओं को हवा भी दे सकते हैं। तो इस पे इस पे फैसला जो है सरकार को ही लेनी है, कानून को ही लेना। लेकिन अपने देश में अभी तक ऐसा कोई कानून नहीं है जिसमें कि बच्चों को जो है सज़ा हो बच्चों।
सज़ा हो। अब ये बताइए अमानत कि अभी जो हिंसा भड़की, एक छोटी सी घटना पर इतनी जल्दी लोग कैसे एक्टिव हो गए? मतलब ये बहुत बड़ा सवाल है, सोचने वाली बात है कि एक छोटी सी घटना हो जाती है, तब तो चाकूबाजी हुई थी, तब तो बच्चा तब तक बच्चे की जान नहीं गई थी, उस टाइम पर ये हिंसा होना एक बड़ा सवाल खड़ा कर रहा है।
देखिए, ये समाज में फैली नफ़रत को दिखाता है, खास करके दो समुदायों में, दो धर्मों में फैली नफ़रत को दिखाता है कि इतनी इतना जल्दी जो है लोग रिएक्ट करने लगे हैं। और कहीं ना कहीं लोगों के मन में बीजेपी सरकार को लेकर भी नफ़रत है और मुस्लिमों में मुस्लिमों में अगर आप देखिए तो उनको जो है बीजेपी सरकार और जो हिंदू संगठन है उसको लेकर के नफ़रत है और हिंदुओं में भी जो संगठन है वो उन उनमें भी और जो है मुस्लिमों के प्रति आप देखेंगे तो वो थोड़ा सा हल्का सा नफ़रत आपको दिखेगा।
देखिए, ये जो घटना हुई अभी उदयपुर में, उसके बाद उदयपुर सुलगा भी जगह जगह आगजनी हुई, बहुत सारी चीज़ें हुई, पथराव हुआ, कई जगह धार्मिक स्थानों को भी नुकसान पहुंचाया गया। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ ये आती है कि दो बच्चों के बीच जब ये विवाद हुआ था, उसके बाद हिंसा का भड़कना सरासर गलत था। सरकार भी पूरी सोच समझ के साथ इस पर काम कर रही है ताकि कोई सांप्रदायिक माहौल ना खराब हो, हिंसा ना भड़के, और इसके लिए भी काम किया जा रहा है। फिलहाल पंद्रह साल के बच्चे पर सरकार क्या एक्शन लेती है, ये देखने वाली बात होगी। और इस खबर पर सबसे बड़ा सवाल प्रशासन पे ही उठता है कि जब ये हिंसा की खबर हुई तो उन्होंने एक छोटे से बच्चे के घर पर बुलडोजर क्यों चलाया? दो धर्मों के बीच हुए इस विवाद को पुरानी जो विवाद हुए हैं उनसे जोड़कर क्यों देखा जा रहा है? फिलहाल इस, इस खबर में बस इतना ही। बाकी अगर आपको हमारी किसी भी जानकारी से कोई अगर आपत्ति है या फिर आपको लगता है कि ये जानकारी हम आपको देना भूल गए या कुछ इसमें आपको लगता है कि वो जानकारी हमें होनी चाहिए, तो आप हमें कमेंट करके ये बता सकते हैं।
फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। मेरे साथ हैं अमानत और मैं हूं मनीषा राघव, Global Bharat TV.